मुख्यमंत्री भूपेश बगेल का फ्लेक्स उतरवाने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है आपको बता दे कि कॉंग्रेस की खुजी विधायक छनी साहू ने हल ही में हलबा समाज के कारेक्रम में अपने ही मुख्यमंत्री भूपेश बगेल वो प्रबारी मंत्री मोहमद अकबर का चर्थिस गड़ के गोडल वाही में फ्लेक्स उतरवा कर फिकवा दिया है जिसके चलते सिनहा समाज में लगातारा क्रोशपन अपता जा रहा है बता जा रहा है कि खुजी विदान सबा के ग्राम गोडल वाही में हलबा समाज के कारेक्रम में मुख्यमंत्री वो प्रबारी मंत्री के स्वागत में पंडाल पर फ्लेक्स लगवाए गया था खुजी विदान ने फ्लेक्स देखते ही अपना आपा खो दिया वहपद के नशे में ये भूल गई कि इस फ्लेक्स पर उनके ही पार्टी के मुख्या का भी फोटो है यहां बता दे कि जिसे अपने कुछ समर्थकों के हाथों निकाल कर फेकने का निर्देश दिये जाने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है कॉंग्रेस के इस गुटबाजी को देखते हुए लगता है कि आने वाला समय कॉंग्रेस के लिए ठीक नहीं है उस दिन की घटना को देखकर उपस्ति आदिवासी समाज के नेता हक के बक्के हो गए उपस्तित अधिकारियों वानने लोगों में विधायक के इस रवईये को लेकर चर्चाओं का वाजार भी गर्म रहा इधर सिना समाज के लोगों को जैसे ही इस घटना की खबर लगी उन्होंने ततकाल जोगर गाउं विधायक वा पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष दलेशवर साहू के निवास में आयोजित सिना समाज के कारेकरम में निंदा प्रस्ताव रखा और इस मामले पर तुरंत कारवाई नहीं होने पर अरजेंट मीटिंग बुलाकर पूरे प्रदेश में विधायक का पुतला दहन किया उन्होंने कहा कि इस मामले में समाज के लोग अब कारवाई नहीं होने तक पीछे नहीं अटेंगे बहराल विदायक के कारनामे की वज़े से कॉंग्रेस की वर्तमान में किरकिरी होने से कोई नहीं रोक सकता है वही सफाई में विदायक छनी साहू ने लोगों को राजनी तिक ना करने की सलादे डाली है जब कॉंग्रेस नेता तरुन सुना ने इस संबंद में पूछा गया तो उन्होंने काया कि उन्होंने अपने नेता वा छटीसगड मुख्यमंतरी का फोटो लगाय था किसी दूसरी पार्टी का नहीं पताते चले कि छटीसगड के राजनान गाओं में मुख्यमंतरी भूपेश बगेल का फ्लेक्स उतरवाने का मामला काफी तूल पकड़ता जा रहा है कॉंग्रेस के खुजी विदाएक छुनी साउने हाली में हल्बा समाज के कारेक्रम में अपने ही मुख्यमंतरी भूपेश बगेल वे प्रभारी मंतरी मुख्यमंतरी मुख्यमंतर का चटीसगड के गोडल वाही में फ्लेक्स उतरवा कर फिकवा दिया था जिसको लेकर विरोध होना शुरू हो गया है राजनांद गाउं से समादाता अमरी श्टांडिया की रिपोर्ट मुख्यमंतरी का फोटो एक तुफलेक्स आपके द्वारा लगा आ गया था और आपके समर्थ को द्वारा जगा जगा था मुख्यमंतरी के पहुंचने के पूर वही उसको कांग्रेश की विधायक द्वारा निकलवाद देया गया कि क्या कारण है भाई उस कारकम के हलबा समाज के कारकम के मुख्यत थी आदर्णी भूपेश बखेल जी थे उस कारकम में सिर्कत कर थे हमारे प्रभारी मंत्री आदर्णी मुहमद अगबर जी आदर्णी पदम कोठारी जी और उसकारकम के हलबा समाज के अध्यक्ष पान्नी बिरिन मसीह जी थे तो निश्चित रूप से मैंने हमारे नेता जब आ रहे हैं जब प्रदेश का मुख्य आ रहे हैं तो उनका अभिनेंदन करने का मैंने फोटो लगवाया निश्चित रूप से मुझे यह अधिकार है कि मैं अपने नेता का फोटो लगवाओं इसे देखकर अचानक से पता नहीं ऐसा क्या हुआ स्रीमति छन्नी साहुप को कि उस फोटो को तदकाल अपने समर्थ अधकर को दोरा निकलाया गया यह देखकर मुझे बड़ा अचंभित लगा जबकि मैंने सारे अकबारों में सारे विधायकों का फोटो मेंशन करवाया था सब लोगों का फोटो उसमें लगवा था इस तरीके का जो कारी है वो निश्चित रूप से आदिवासी समाज के ल करम में कोई राजनितिक अगर पोश्टा चड़ा जाता है लगाया जाता है तो निच्ची द्रूप से समाजी करकर कोई प्रकार कराजनितिक नहीं होना चीए ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें सब्सक्क्राइब HU